कासगंज में हुई घटना पर सपा के एमएलसी सुनील साजन का कहना है कि यूपी में जंगल राज चल रहा है। वहीं कानून मंत्री बृजेश पाठक ने इस पर पलटवार किया। प्रियंका गांधी के सहारनपुर दौरे पर मंत्री का कहना है कि वो सिर्फ किसानों को भड़काने का प्रयास कर रही हैं। वहीं हमारे संवाददाता ने कानून मंत्री बृजेश पाठक से बातचीत की, आप भी सुनिए।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के स्वच्छ अभियान को लेकर आज लखनऊ में नगर निगम की तरफ से स्वच्छता महारैली का आयोजन किया, जिसमें कानून मंत्री बृजेश पाठक भी पहुँचे थे। सर, किस तरीके से देखते हैं आज के कार्यक्रम को?
दरअसल लखनऊ में स्वच्छता अभियान चलाया जा रहा है। पूरी लखनऊ की नगर निगम की गलियाँ, सभी हमारे मोहल्ले, बड़ी सड़कें साफ सफाई से रहें और लोगों में स्वच्छता का एक स्वभाव उत्पन्न हो, उसके कारण रैली की गई थी। और इसके लिए मैं बहुत बहुत शुभकामनाएँ देता हूँ, आभार प्रकट करता हूँ नगर निगम प्रशासन का, जिन्होंने बड़ी संख्या में जागरूकता अभियान चलाया।
सर, एक बात और, भारतीय जनता पार्टी लगातार किसानों को लेकर संवाद स्थापित करने का प्रयास कर रही है। उसी में सर आज प्रियंका गांधी अपने सहारनपुर दौरे पर हैं और उन्होंने सर सरकार पर निशाना साधा है, इस पर क्या कहना है सर?
दरअसल कांग्रेस पार्टी और दूसरे विपक्षी दलों के पास कोई ज़मीन नहीं बची है और वो इनके इन प्रकार मीडिया में बने रहने के लिए ऐसे कृत्यों को करते हैं। आने वाले समय में जनता उन्हें पूरा जवाब देगी।
सुनील सिंह साजन ने सरकार पर आरोप लगाया है कि यूपी में सिर्फ जंगल राज चल रहा है और जो कह सकते हैं अपराधी हैं वो खुलेआम घूम रहे हैं।
असल आपको पता है कि रात में ही हमारी पुलिस ने मुठभेड़ में एक वांछित को मार गिराया है और शेष की पहचान की जा रही है और जांच चल रही है और शेष लोगों को भी हम छोड़ेंगे नहीं। हम कड़ी कार्रवाई कर रहे हैं, रासुका के तहत कार्रवाई कर रहे हैं और उनको अगर इस तरीके की आपराधिक घटना पर बयानबाजी करनी है तो कृपया अपने पाँच वर्ष के कार्यकाल का भी अध्ययन कर लें, फिर बात करें।
बहुत बहुत शुक्रिया सर। हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद थे कानून मंत्री बृजेश पाठक, जिन्होंने साफ तौर पर विपक्ष पर निशाना साधा है और उन्होंने कहा है कि कासगंज की जो घटना थी वो दुर्भाग्यपूर्ण थी और अपराधियों पर रासुका लगाने की तैयारी चल रही है। वहीं उन्होंने प्रियंका गांधी को भी साफ तौर पर कहा है कि किसानों के मामले को लेकर वो अपनी राजनीति को चमकाना चाह रही हैं। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट प्रियांश मिश्रा के साथ संदीप खेर, R9TV, Uttar Pradesh.